कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री shashi tharoor, जिनके बारे में आए दिन मीडिया में खबरें आती रहती है, कभी अपने बयानों को लेकर तो कभी अपनी मल्टीटास्किंग के लिए जाने वाले shashi tharoor की लाइफ भी कुछ कम दिलचस्प नहीं है। उनकी पर्सनल लाइफ में एक ऐसा हादसा हुआ जिससे उनकी लाइफ ही चेंज हो गई। सुनंदा पुष्कर, जो shashi tharoor की पत्नी थी, उनकी हत्या का आरोप shashi tharoor पर लगाया गया। सुनंदा पुष्कर की मौत 17 जनवरी 2014 को दिल्ली के 5 सितारा होटल में हुई थी। मौत के लगभग 9 महीने बाद दिल्ली एम्स की रिपोर्ट के मुताबिक 1 जनवरी 2015 को इस रिपोर्ट के आधार पर केस दर्ज किया गया। shashi tharoor के खिलाफ सुनंदा पुष्कर मामले में आईपीसी की धारा 307 और चार सौ अट्ठानवे ए के तहत केस दर्ज किया गया। शुरुआती जांच में पता चला कि सुनंदा की मौत दवाइयों के ओवरडोज की वजह से हुई। एम्स के डॉक्टर की रिपोर्ट में बताया गया कि सुनंदा के शरीर पर 12 चोट के निशान पाए गए। इसमें से एक उनके गाल पर था, जो ये बताता है कि उनके चेहरे को तेज चोट पहुंची और साथ ही इंसानी दांतों से काटे जाने का एक निशान उनके बाएं हाथ पर था। 6 जनवरी को दिल्ली पुलिस के कमिश्नर ने बताया कि सुनंदा पुष्कर की मौत सुसाइड नहीं मर्डर है और पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ शिकायत दर्ज की। दिल्ली पुलिस की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने shashi tharoor और उनके परिजनों, रिश्तेदारों, दोस्तों व अन्य से पूछताछ की, लेकिन नतीजा नहीं निकला। shashi tharoor ने ड्रग ओवरडोज की बात कबूली। इसके बाद shashi tharoor पर हत्या के लिए उकसाने के लिए केस दर्ज किया गया, लेकिन अदालत में उन्होंने कहा कि वह निर्दोष है। 12 अप्रैल 2021 से यह मामला अदालत में सुरक्षित था और 18 अगस्त 2021 को shashi tharoor को सुनंदा पुष्कर केस से पूरी तरह बरी कर दिया गया।